हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, अब आज एक नया चैप्टर शुरू करने की बारी है जिसका नाम है स्ट्रेट लाइन, straight lines. ठीक है जी। अब देखो, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बड़ा मजेदार चैप्टर है। ठीक है, ये क्या करता है, पहले आपको टेंथ से कनेक्ट कराता है, ठीक है, फिर आपको इलेवेंथ में लेकर आता है। तो यानी कि आपको पहले आपकी जो पिछली यादें हैं पिछले साल की, वो सारी यादें ताजा कराई जाएंगी, ठीक है, टेंथ क्लास की। तो आइए पहले कुछ यादें ताजा कर लेते हैं। जैसे पहला, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। दो पॉइंट है आपके पास, x one y one, x two y two, तो इसका डिस्टेंस क्या होता है? तो आपने जैसे इसको P और इसको Q दिया, तो PQ पॉइंट का distance under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, यही था डिस्टेंस फॉर्मूला। अब अगर बात करें सेक्शन फॉर्मूला, याद होगा सेकंड सेक्शन फॉर्मूला क्या है भाई, क्या आपके पास दो पॉइंट हैं, x one y one A, B point है एक्स टू वाई टू, ये कट गया। मान लीजिए पी पॉइंट पे कौन से रेशो पे, एम रेशो एन पे, ठीक है, और ये इसको एक स्लांट स्लांट लाइन एल ने काट दी, यानी ट्रांसवर्स लाइन एल ने। तो बताइए पी पॉइंट क्या है? तो पी पॉइंट को निकालने का तरीका है, अगर काटेगा इंटरनली, अगर क्या कटता है भाई इंटरनली, ठीक है, तो पॉइंट कुछ इस तरीके का होगा कि भाई उसने लाइन के अंदर ही काटा, और ये बनेगा point M x two plus N x one upon में एम प्लस एन, और M y two plus N y one upon में एम प्लस एन, ठीक है। अगला इसी में, इसी का ये ए पार्ट, इसी का ये बी पार्ट, एक्सटर्नली, अगर एक्सटर्नली काटता है, यानी लाइन है A B x one y one x two y two, और इसको आगे बढ़ाया और मान लीजिए यहां पे किसी पी पॉइंट पे ऐसे काट रहा है, तो बताइए रेशो क्या होगा? तो भाई यहां से लेके यहां तक एक अलग रेशो होगा और यहां से लेके यहां तक अलग रेशो होगा। मान लीजिए एम रेशो ये एन रेशो है, तो इसका जो पॉइंट पी निकलेगा वो निकलेगा सेम यही एम एक्स टू, बस फर्क आ जाएगा माइनस का, फर्क इसका आ जाएगा माइनस का, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है, इस तरीके से। बस फर्क इतना है, अगर इंटरनली बोले तो ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो, एक्सटर्नली बोले ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो, सब कुछ सेम है, ठीक है। इसके बाद आता है mid point formula. Mid point formula कि अगर ये लाइन है ए, ये बी, ये बीचों बीच इसको मिड पॉइंट एम में काटा गया है, तो ये अगर एक्स वन वाई वन है या एक्स टू वाई टू है तो बताइए एम क्या होगा, तो x one plus x two upon में टू और y one plus y two upon में टू, ठीक है। ठीक, बाकी ये भी आप जानते हो एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आप अच्छे से जानते हो क्या होता है भाई, एरिया ट्रायंगल एबीसी कैसे निकलता है, one by two x one Y two minus Y, Y three plus x two, ठीक है, फिर Y three minus Y one, ठीक है, फिर x three Y one minus Y two, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब देखो अगला पांचवा, mid point of triangle, triangle का मिड पॉइंट कैसे निकलता है, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला है जी से डिनोट करते हैं, इसका formula x one plus x two plus x three upon में थ्री, इसका y one plus y two plus y three upon में थ्री, तो ये होता है, ठीक है। इसको आप अच्छे से डिनोट भी कर सकते हो। मान लीजिए ए पॉइंट है x Y one, B point है एक्स टू वाई टू और सी पॉइंट है एक्स थ्री वाई थ्री। और अगर आपको इसका मिड पॉइंट निकालना है तो ये आपको पता ही है मिड पॉइंट कैसे निकलता है, मीडियन से, किससे निकलता है, मीडियन से। ये आपका जी आ गया और यही वो पॉइंट होगा, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए, सारे फॉर्मूले लिख दिए मैंने यहाँ पे जल्दी से, ठीक है। चलिए, तो ये तो था भाई आपके टेंथ के सारे फॉर्मूले जो करवाने जरूरी थे, ठीक है। अब एक छोटा सा काम देखिए बच्चों, एक मिनट।
हाँ जी बच्चों, चलिए देखिए अब 11th का आता है, तो ये 10th के बेसिक फॉर्मूले थे जो कि आप शायद काम पड़ेंगे आपको कहीं ना कहीं पे क्वेश्चन में छोटे छोटे, लेकिन अब 11th का भी शुरू करना उतना ही जरूरी है। तो जैसे सबसे पहला क्वेश्चन आता है, सबसे पहला टॉपिक आता है slope of a line. Slope of a, किसी लाइन का स्लोप। बच्चों ये स्लोप क्या होता है, तो देखिए जैसे मान लीजिए ये एक लाइन मैंने खींच दी, ये लाइन मैंने खींच दी, तो आपसे बोला जाएगा कि भाई बताइए ये स्लोप कितने, कैसे, मतलब इसका स्लोप क्या है, मतलब कितने ढलान पर है ये। तो भाई आप इसको ना पता लगाने के कई तरीके हैं। एक तो ये है कि भाई ये कितना एंगल बना रहा है, जैसे थीटा हो गया, या दूसरा एंगल ये है, तो ये भाई अब क्या आपको पता है लीनियर पेयर होता है, तो 180 माइनस थीटा और ये थीटा, ठीक है, तो इस तरीके से है ये। तो स्लोप निकालने का तरीका होता है tan थीटा, और स्लोप को डिनोट किया जाता है, स्लोप को डिनोट किया जाता है m से, जो कि tan थीटा। अगर मान लीजिए 30 डिग्री पे होता झुका हुआ, ठीक है, तो हम कहते हैं कि भाई इस लाइन का जो स्लोप है वो है tan 30, और tan 30 की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री। इसका मतलब इसका जो स्लोप आया वो वन बाय रूट थ्री आया, ये स्लोप हो गया, ठीक है। तो अगर एंगल से निकालना होता है हमें तो इस तरीके से निकालते हैं, ठीक है। अब एक तरीका और है, अगर मान लीजिए slope, slope of a line which passes through the two points, through the two points, दो पॉइंट्स के बीच में से निकल रहा है। मान लीजिए ये लाइन है, ये एक x one y one A point और ये x two y two दूसरा पॉइंट, इस पे से ये लाइन पास कर रहा है, तो आपसे पूछा भाई इसका स्लोप बताओ, तो हमने कहा ठीक है जी। तो स्लोप निकालने का दूसरा तरीका जो होता है y2 minus y one x two minus x one, ये स्लोप निकालने का दूसरा तरीका होता है। लेकिन तरीका क्या है कि जब एंगल दिया हो तो ऐ-, ऐसे निकालेंगे टेन थीटा से, और जब दो पॉइंट दिए हो तो ऐसे निकालेंगे y two minus y one upon में x two minus x one. ये होता है स्लोप निकालने का तरीका, ठीक है, ठीक। अब स्लोप के कुछ केसेस, स्लोप के दो केस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों। एक case number first, when two slopes are parallel, when two slopes are parallel, अगर दो स्लोप आपस में पैरेलल है, अगर दो स्लोप आपस में पैरेलल है तो बच्चों जब पैरेलल है तो इनका एंगल भी सेम होगा, हाँ कि ना, क्योंकि पैरेलल लाइन के एंगल हमेशा क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो अगर मैं इसको थीटा वन इसको थीटा टू बोल दूँ, सो हम यहां कह सकते हैं कि theta one is equal to theta two. क्यों? क्योंकि लाइन पैरेलल है। So tan theta one is always equal to tan theta two, ठीक है। तो याद रखना बच्चों, पैरेलल लाइन के स्लोप हमेशा आपस में इक्वल होते हैं, पैरेलल लाइन के स्लोप हमेशा आपस में इक्वल होते हैं। और case number two, case number two, जब दो लाइन आपस में एक दूसरे पे परपेंडिकुलर हो, when two lines are perpendicular to each other, एक दूसरे पर क्या है, परपेंडिकुलर है, तो याद रखना बच्चों तब क्या होता है, slope of first line multiply में स्लोप ऑफ सेकंड लाइन जो होता है वो प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर होता है, यानी M one, M one.
हाँ जी बच्चों देखो तो क्या हुआ, यानी फर्स्ट लाइन का स्लोप m1 और सेकंड लाइन का स्लोप m2 और दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर होता है, माइनस वन के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, माइनस वन के बराबर होता है। ठीक है बच्चों, तो आपको ये कंडीशन बता दी कि भैया स्लोप कैसे निकल सकता है। एक स्लोप निकल सकता है कि जब लाइन पे एंगल दिया हो तो लो जी ये निकाल दिया। एक स्लोप कैसे निकल सकता है कि अगर लाइन के दो पॉइंट दिए हो तो ऐसे निकाल सकते हैं। अब लाइन की केस कि अगर दो लाइन पैरेलल हैं तो उनके स्लोप भी आपस में बराबर होंगे। केस नंबर टू, अगर दो लाइन आपस में परपेंडिकुलर हैं तो उन दोनों स्लोप का मल्टीपल ऑलवेज माइनस वन के बराबर होगा। इसका मतलब अगर मान लो आपको m1 की वैल्यू दी हुई है तो आप m2 निकाल सकते हो। कैसे, मल्टीप्लाई कर रहा है वहां जाके डिवाइड। आपको अगर m2 की वैल्यू दी है तो m1 की वैल्यू निकाल सकते हो, या मल्टीप्लाई कर रहा है वहां जाके डिवाइड। तो इस तरीके से यह आपका बच्चों केस बन जाता है, case number one, case number two. अब इसे नोट कीजिए, फिर मैं आगे की कहानी और शुरू करता हूं। चलिए, ये आपने कर लिया होगा नोट। हाँ जी, हाँ जी, ये देखेंगे बच्चों जरा। अब जैसे एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट का ए पार्ट देखो, कह रहा है आपके पास ना एक लाइन है जिसके दो पॉइंट है, मान लो ए पॉइंट है थ्री माइनस टू और मान लो बी पॉइंट है माइनस एक और चार। कह रहा है इसका स्लोप क्या है, तो लो जी स्लोप ऑफ ए बी कैसे निकलता बच्चों, y two minus y one x two minus x one. क्यों लगाया, क्योंकि दो पॉइंट है, दो पॉइंट दिखते ही मेरे मन में लालच आ गया और मेरे को पता चल गया भैया ये वाला फॉर्मूला लगेगा, अप्लाई करना मुझे। y2 है फोर माइनस, अब देखो ये माइनस है फॉर्मूले का, ठीक है, बाकी इनके माइनस को हमें इंक्लूड करना है। तो y1 कितना माइनस टू, तो माइनस टू को रखेंगे ब्रैकेट में, x2 minus one, x one कितना थ्री, तो ये तो पहले ही प्लस का था तो इसको हमने ब्रैकेट में नहीं रखा। फोर माइनस माइनस प्लस का टू, हाँ भाई minus three minus one minus का फोर, अब फोर से फोर काट मत देना कभी, कहीं होशियारी दिखा दो, थ्री और ये टू, तो इसे आप minus minus three by two, तो स्लोप ऑफ ए बी क्या आ गया भाई माइनस थ्री बाय टू, ठीक है। तो इसी तरह आपको बी पार्ट करना है, सी पार्ट करना है और डी पार्ट भी कर लेना है। कैसे, making the inclination of 60 degree, तो 60 डिग्री का मतलब क्या हुआ, टेन सिक्सटी रूट थ्री इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, ये नोट कर लो फटाफट, नोट कर लो। चलो देखो जरा, हाँ जी, अब कहा गया angle between two lines, angle between two, two lines, ठीक है भाई, ये है और ये एंगल है थीटा, एल वन लाइन ये एल टू लाइन, ठीक है, ये एंगल है थीटा। अब भाई करना क्या है, सिंपल सा, एल वन लाइन है तो इसका स्लोप एम वन होगा, ये एल टू लाइन है तो इसका स्लोप एम टू होगा, ठीक है। अब क्या कर देना है, case number first, case number first क्या, पहले देखो, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, किसी भी दो लाइन के बीच का जो एंगल होता है वो टेन थीटा से देखा जाता है और उसका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है इसका मोड के अंदर, मोड के अंदर m two minus m one upon में one plus m one m two, ये होता है फॉर्मूला। अब देखो ब्रैकेट कौन सा वाला लगा है, मोड वाला। अब मोड के अंदर आप जानते हो क्या चक्कर होता है भाई, वैल्यू प्लस भी हो सकती है, वैल्यू माइनस भी हो सकती है। तो अब केस पढ़ते हैं, case number one. Case number one कहता है कि अगर m2 minus m1 one plus में m1 m2 is positive, अगर ये पॉजिटिव आ जाता है, मतलब इसको सॉल्व किया और इसके अंदर वो कैसा आ जाता है, पॉजिटिव, तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि theta is an acute angle, यानी एक एक्यूट एंगल है, यानी 90 डिग्री से छोटा है, यानी सारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं। और अगर केस नंबर सेकंड कि अगर m2 minus m1 upon 1 plus m1 m2 is negative, अगर अंदर की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो इसका मतलब theta is an obtuse angle, ठीक है जी, एक बड़ा कोण है 90 डिग्री से, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये बात ध्यान रखनी है, फिर उसको सॉल्व करने का तरीका अलग हो जाएगा, ठीक। चलिए तो ये नोट कीजिए। इसके बाद एक एग्जाम्पल नंबर थ्री है, वो कराता हूं मैं आपको। नोट क्या करना है, एग्जाम्पल नंबर थ्री करते पहले। कह रहा है कि line through the point minus two six and four eight is perpendicular to the line this this. लो भाई एक लाइन है बच्चों, ये है लाइन, इस लाइन का पॉइंट है माइनस टू सिक्स और इसका है फोर एट, इसको ए कह देना, इसको बी कह देना। अब कह रहा है एक लाइन और है जो इसके ऊपर परपेंडिकुलर है, जो इसके ऊपर क्या है, परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री है, ठीक है। और इस लाइन का पॉइंट है आठ बारह, पी है, ये पॉइंट है क्यू, एक्स और 24। तो कह रहा है what is the value of x. तो सिंपल बच्चों, परपेंडिकुलर में क्या कहा गया है कि दोनों लाइन का जो स्लोप होगा उनका मल्टीपल माइनस वन के बराबर होगा। तो पहले निकालो ना slope of A B, Y two minus Y one, X two minus X one. हाँ जी, ए बी का आठ माइनस छह, चार माइनस माइनस दो, आठ में छह गया दो, चार माइनस माइनस प्लस का दो, और ये कट गया एक बटा तीन। एम वन कितना आ गया, एक बटा तीन। स्लोप ऑफ पी क्यू, इसमें भी यही फॉर्मूला लगेगा क्योंकि दो पॉइंट है। वाई टू कितना है चौबीस, ये कितना है बारह, एक्स माइनस आठ, बारह अपॉन में एक्स माइनस आठ आ गया नौ, ठीक है, यानी कि एम टू बराबर बारह माइनस आठ। नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला भाई कि slope Y A B slope P Q दोनों आपस में परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर हैं तो दोनों का जो प्रोडक्ट होगा किसके बराबर होगा, माइनस वन के। तो बस एम वन कितना है एक बटा तीन, ये कितना है बारह बटा एक्स माइनस आठ बराबर माइनस एक, ये कट गया चार, उधर चला जाएगा, ये डिवाइड कर रहा है उधर आके मल्टीप्लाई, माइनस का एक्स प्लस का आठ, माइनस का एक्स इधर आके प्लस, प्लस का फोर इधर आके माइनस, आठ में चार गया चार, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चार, सिंपल। तो इतना आसान सा टॉपिक है बच्चों ये, ठीक है, कवर करो इसको। हम्म, चलो बच्चों ये हो गया, आ जाओ टेन पॉइंट वन पे, टेन पॉइंट वन पे, ठीक है।
अब मैं आपको कवर कराऊँगा, ठीक है ना, टेंशन मत लो, रेगुलर बेस पे जैसे हमारा चलता है वैसे ही चलता चला जाएगा। हम्म, सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है, find the slope of a line, एक ऐसे लाइन का स्लोप निकालो which passes through the origin, जो ओरिजिन से पास हो रहा है और मिड पॉइंट हो रहा है एक लाइन सेगमेंट पे। तो भाई लाइन सेगमेंट है, तो ये लाइन सेगमेंट है क्या भाई, सॉरी ऐसे नहीं बनेगा, ऐसे बनेगा, ठीक है। ये है 8 0, ये भी नहीं बनेगा, गलत हो गया, ठीक है, ये बनेगा, ठीक है, ये हो गया, ये पॉइंट हो गया 8 0 और ये पॉइंट हो गया आपका 0 माइनस 4, और यहाँ से एक लाइन गुजर रही है ओरिजिन से जो इसके मिड पॉइंट पे आके मिल रही है, ठीक है। ये पॉइंट है P, ये पॉइंट है Q और इसका मिड पॉइंट M मान लो, और ये तो O होता ही है ओरिजिन 0 0। तो कह रहा है इस लाइन का स्लोप निकालो, इस लाइन का स्लोप निकालो। तो ठीक है जी, अब एक बात बताओ, अगर ये मिड पॉइंट मेरे को मिल जाता है तब तो मेरे पास दो पॉइंट हो जाएँगे ना, तो स्लोप तो मैं निकाल ही पाऊँगा। तो मुझे M बताया गया है मिड पॉइंट, तो यहाँ पे let M is the mid point of line segment P 0 minus 4 and Q 8 0। So M point निकाल लो, x1 plus x2 upon में 2, y1 plus y2 upon में 2। तो x1 कितना है 0, वो कितना 8, ये कितना 0, ये कितना माइनस फोर टू। तो आठ बटा दो माइनस चार बटा दो, कट गया चार, कट गया दो, तो फोर माइनस टू एम। तो एम पॉइंट कितना आ गया फोर माइनस टू। अब निकालना slope, now slope of O M, क्योंकि ओ एम का स्लोप तो y two minus y one, x two minus x one, y two minus two minus zero, four minus zero, minus two four, cut गया वन बाय टू, तो minus one by two, minus one by two, ठीक है, कर लो बच्चों।
ठीक है, तो चलो आज कारवां यहीं रोक रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आपको सिर्फ इसको रिवाइज करना है, ठीक है, और दो चार जो क्वेश्चन दिए हैं वो आपको ट्राई करने हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर इस तरह के क्वेश्चन आप चेक करेंगे 10.1 में, अगर आते हैं तो ठीक, नहीं आते तो फिर तो मैं नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा ही। बाकी प्रैक्टिस कैरी ऑन रखें। अब अगली क्लास कल मिलेगी आपको, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।